I welcome back again So last video tutorial में हमने यह list पनाई थी हमने कंट्रीस की list को little फैच किया था तो अगर अभी तक आपने मेरे सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे सब्सक्राइब कर ले, ताकि मुझे भी benefit हो और maximum लोग इससे benefit हासिल कर सकते हैं, इसके लाब आप मुझे Facebook group मेरा join कर सकते हैं, इसके लाब मुझे LinkedIn पर follow कर सकते हैं, इसके लाब मेरे से social media पर भी connect हो सकत हैं, जहां पर आप मेरे experience से benefit हासिल कर सकते हैं, ठीक है, so now the thing is, के let's start, now let's go to our service, not our view, and then आप यहां पर एक और widget create करें, और screen create करें, जिसको आप name देदे, detail, okay, screen, okay, and then आप इसको यहां पर import कर ले, okay, import, material, okay, and then आप यहां पर इसको name देदे, state, state full, okay, for, और यहां पर आप इसको name देदे, detail, screen, okay, and then what we need to do, अब हम countries list पर वापस जाते हैं, यह जो हमारी list है, okay, यहां पर आप देखें, इस is empty, यहां पर आपके पास यह list style है, okay, so list style की उपर आपने क्या करना है, आप करना है, inkwell widget को, okay, for example, आप इसके उपर tap करते हैं, तो अब आपने कुछ actions perform करने है, and then, आपने यहां पर on tap, okay, आपने यहां पर क्या करना है, on tap, okay, and then, यहां पर आपने navigator, okay, navigator dot, okay, push, and then, आप यहां पर material, okay, material, page, page route, and then, आप इसको यहां पर context provide कर दे, and then, आप context से बाहर निकल कर, है, आप अपनी screen का इसको name provide कर सकते है, and वो name क्या है, detail screen, okay, so, detail screen, यह आप के पास आगे detail screen, yeah, okay, अब इस detail screen को हम यहां से material page को नीचे ले जाते है, and detail screens को भी नीचे ले जाते है, ठीक है, now, yeah, that's it, now, what we need to do, जब मैं इसके उपर, अब tap करूँगा, तो देखे, मैं next screen के उपर चला गया हूँ, ठीक है, अब मैं back आगया हूँ, ठीक है, now, let's go to our detail screen, and यहां पर हम क्या करते हैं, हम scaffold, okay, and अपनी screen को design करते हैं, scaffold, okay, and then again, scaffold, and then, आप यहां पर इसको provide कर दें, क्या, यहां पर title, provide करे, which is going to be our country name, और वो कहां से आएगा, वो back screen से आएगा, ठीक है, and then, हम इसको center को true कर देते हैं, okay, अब यह हो गया, अब हमने क्या करना है, अब हमने constructor की थ्रूँ data पास करना है, तो उसके लिए हमने क्या करना है, उसके लिए हम यहां पर एक variable create करते हैं, string, name, okay, and then, आप यहां से constant को remove कर दें, इन तमाम चीज़ों को आप यहां से remove कर दें, and then, आप required, okay, this.name, okay, इसके इलावा बाकी जो है, हमारे पास उस API में data जो आ रहा था, यहां पर आप देख सकते हैं, यह देखें, यह तमाम पूरे countries का data आ रहा है, तो यह तमाम चीज़ें हम अब आगे, अपनी back screen से forward करेंगे, ठीक है, so मैंने यहां पर कुछ name, मैंने already यहां पर कर रखे हैं, आप इसको exactly फिर copy कर सकते हैं, ओके, and आप यह तमाम यहां पर अपने साथ ले आए, ठीक है, अब इसके constructor में आप से मांग रहा है, कि आप इन तमाम को इस constructor में भी pass करें, तो मैं यहां पर directly pass कर लेता हूं, just to save the time, and then आप इसको manually pass आप करते रहेंगे, ठीक है, then यह तमाम आपका constructor हो गया, then आपने यहां पर add widget.name, ठीक है, कौन सा name, आपकी country का name, अब आप देखें, तो आपके पास country list के अंदर error आ रहा है, ठीक है, वो आपको कह रहा है कि मुझे यह values provide करें, जो आपने यहां पर mention की है, ठीक है, देखें, यहां आपके पास error आ रहा है, अगर आप इसके उपर option देखें, तो यह कह रहा है कि यह तमाम values आप यहां पर add करें, ठीक है, so for example, for example, मेरे पास क्या था, name, तो मैंने snapshot.data underscore, what was the name, yeah, country, यह, okay, देखें, यह, मैंने यहां पर कर दिया, and still error आ रहा है, कि मुझे और यह तमाम parameters यहां पर detail screens में है, यह तमाम मुझे यहां पर copy करने है, ठीक है, again, अगर मैं image करवाना चाहता हूँ, यहां पर, okay, तो image से, again, मुझे यह, यहां पर मैंने यह पास कर रखा है, मैं यहां से copy करके, इसको यहां पर provide कर दूँगा, ठीक है, so just to save the time, मैंने यहां पर already done कर रखा है, और मैं इसको यहां से copy paste कर देता हूँ, अब आप देखें, यहां फिर आप खुद कर सकते हैं, just all you need to do is, कि आप इस process को समझे, ठीक है, अब मैं tap करता हूँ, इस screen के उपर, तो मेरे पास देखें, इस country का name आ गया, ठीक है, for example, मैं यहां पर क्लिक करता हूँ, तो मैं पस country का name आ गया, now let's go to our detail screen, अब हम इसको design करते है, and designing start होती है, body से, and then we have then, column, okay, and column, okay, so I'm not thinking of using the column, so let's start, just use column this time, okay, column and then we have this, we will use stack, okay, and inside the stack, we will use, we have the children, okay, and then in the children, okay, just column, make sure that we make it to the center, okay, so I'm gonna take our design to the center, and again, I will take it back here, and what I have seen here, in my world stats, के अंदर यहां पर तेखे हैं, यह reusable row यूस की थी, again मैं इसको यहां पर यूस कर लेता हूँ, card widget के अंदर card, it's going to be child, okay, and it is going to accept column, because I have multiple values, so यहां पर again children, and then मैं यहां पर reusable row को import कर लूँगा, values में मेरे पास क्या है, cases, and then यहां पर values में, इसको मेरे पास, widget dot, total cases, यह देखे हैं, आपके पास value आगी, ठीक है, and then it is, it is string, so let's give it a two string, it's integer, ठीक है, आप यहां पर उसकी data type, देख सकते हैं, यह देखें, यह देखें, यह देखें, यह देखें, so now just save it and give it a run, तो अब देखें, आपके पास यहां पर यह आ गया है, ठीक है, but हमने stack क्यों use किया था, because हमने अपने design को matching करना है, यहां पर आप alignment, alignment के पाद आपने क्या करना है, top, center, okay, and then आप यहां पर size for, okay, that's it, now let's go to just, now what we need to do, we need to show the image, okay, so I'm just planning to show circular avatar, okay, and then यहां पर इसका जो radius होगा, वो 50 pixel होगा, and then इसकी जो background image होगी, वो होगी network image, और network image कहां से आ रही है, back screen से my data, पास कर रहा हूँ, so widget dot image, okay, so why it's giving me the error, okay, just let me check network image, okay, it's background color and it's supposed to be background image, okay, so यह देखें, अब आपके पास यह आ गया, but इसमें एक issue है, और वो यह है कि यहां पर यह match नहीं हो रहा, तो अब आपका यह जो card है, अब हम इसको दे देते हैं, padding, okay, और इसको हम padding देंगे, media query q3, just to make sure कि हमारे design के साथ align हो, तो यहां पर आप, मैं इसको कर देता हूँ, just for the time saving, मैंने यहां पर already media query की height इसको दे रखी है, 0.67, okay, and again, यहां पर मैं एक size box use करता हूँ, okay, देखें, यहां पर यह जो मेरा cases है, यह top पर आ रहे हैं, तो मैं यहां पर size box use करता हूँ, and यह देखें, अब यह ठीक हो गया, ठीक है, again, cases आ गए, बाकी भी similarly, आप in reusable row को आप यहां पर import करते जाएं, और यह आपके पास तमाम data जो है, यहां पर show हो जाएगा, यह देखें, ठीक है, so now we have our fully working app, but इसमें एक चीज है, अब देखें, मैंने क्लिक किया आ गया, but अब जब मैं सर्ष करूंगा, अब क्लिक नहीं हो रहा, why, किस आपकी जो country list में मैंने, जो click listener implement कर रखा है, यह देखें, यह click listener, okay, इसको मैं copy कर लेता हूं, वो कहां पर implement है, वो जब वो list show होती है, जब यहां पर यह controller empty हो, और जब empty ना हो, तो अब आपने क्या करना है, आपने simply यहां पर, again, inkwell, okay, यहां पर आपने इसको on tap वाली property प्रोपर्टी प्रोवाइट करनी है, on tap, okay, अब आप इसके अंदर यह data pass कर दें, okay, तो अब आपके पास यह जो click है, यह काम करेगा, देखे, so for example, मैं यहां पर India search करता हूँ, and then I click on this, तो मुझे इंडिया से related तमाम data जो है, यहां पर show हो रहा है, so हमने covid की application finally complete बना ली है, यहां से हम इसको दुबारा सी rerun करते हैं, ताकि आपको demo में नजर आ जाए, आपका logo animate हो रहा है, okay, and then, यह देखे, हमने spin card सीखा, हमने pie chart सीखा, हमने API को hit करना सीखा, हमने shimmer facts सीखे, हमने list को कैसे filter करते हैं, वो सीखा, फिर हम उसके उपर tap करें, तो कैसे आगे data पास करेंगे, okay, then एक screen से दूसरी screen के अंदर data कैसे पास करेंगे, तो यह तमाम concepts, आप अगर individually सीखे, तो इतना better way में नहीं सीख सकते हैं, जितना कि आप एक project के अंदर implement करें, आप उसको सीख सकते हैं, ठीक है, so this is the beauty, कि अगर आप एक project को साथ सीखते हैं, तो आप चीजों को बहुत easily सीख जाते हैं, ठीक है, so again at the end, मैं लास्ट एक और वीडियो बनाऊंगा, जहां पर मैं तमाम concepts को conclude करूंगा, but at the end, I hope fully कि जो मैंने पूरी एक API tutorial की series बनाई है, आपको इससे benefit हुआ होगा, आपने कुछ सीखा होगा आपने लिए, ठीक है, because at the end, the purpose of all of these content is just to make you understand the concept and make you understand the process, so once you know the process, okay, so once you know the process, it's easy, it's easy, आप कुछ भी कर सकते हैं, ठीक है, उसके बाद आपके लिए चीज़ में बहुत ज्यादा easy हो जाती है, but if you don't know the process, so फिर आपको चीज़ों को understand करने में बहुत difficulties होती है, ठीक है, so that's it from this video, I would say, and अगर आपने मेरा चैनल नहीं subscribe किया है, तो do subscribe ही, because I'm doing really, putting some really good effort just to make sure कि आपके लिए अच्छा content बनाऊं, ठीक है, regardless of I don't care about the views, because I care about the quality, and quality यह है कि आपको जो भी काम कर रहे हैं, उसके back, उसके जो backend पर जो काम हो रहा है, जो process हो रहा है, आप उस process को समझे, जब आप वो समझ जाएंगे, तो कल को आप Flutter, Google Developer Expert, GDE भी बन सकते हैं, ठीक है, अगर आपको backend और चीजों का नहीं बता होगा, concepts का, तो आप बहुत ज़्यादा stuck होंगे, और बस, at the end, I would say, thank you so much for watching my videos, and hope कि आपको यी video series बहुत अच्छी लगी होगी, इसके लाव आप हम Google Maps के उपर वीडियो बनाएंगे, वो भी आपके लिए काफी जबदस्त होंगी, and thank you so much from this video, आप मुझे subscribe करें, LinkedIn पर follow करें, social media पर आप में सब connect हो सकते हैं, and I'll see you in the next video, thank you so much.